हाय, मैं रितु अपने चैनल Grihinikinaukri में आप सभी यूट्यूब दोस्तों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं खाना नहीं बना रही हूँ, आज रेसिपी नहीं है, कुछ टिप्स आज मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ। तो हमारे चैनल पे घर से रिलेटेड, जो किचन से रिलेटेड है, उसके बहुत सारे वीडियोज़ हैं। ये आज मैं जो है बेसिन कैसे आप साफ़ कर सकते हैं, यदि आपका बेसिन बहुत ज़्यादा गंदा है, ये बहुत दिनों से यूज़ में नहीं आया हुआ है इसलिए ये बहुत ज़्यादा गंदा है और इसे मैं रेगुलर साफ़ नहीं कर रही थी अभी। अभी मैं सोची आज साफ़ करके साथ में वीडियो भी बना लेती हूँ और आपके साथ शेयर भी कर सकती हूँ, क्योंकि ये परेशानी बहुत लोगों के साथ होती है और ख़ासकर जिसके घर में वाटर हार्डनेस होता है ना, वो बहुत ज़्यादा होता है, तो उसके घर में ऐसा प्रॉब्लम अक्सर आता है। तो मेरे घर का भी जो पानी है बहुत ज़्यादा हार्ड है, जिसके वजह से मुझे ये प्रॉब्लम हमेशा ही फेस करना पड़ता है। तो ये जो आप लिक्विड देख रहे हैं जो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, मैं घर में बनाई हूँ दो तीन लिक्विड मिला के, और ये बहुत ज़्यादा असरदार है। ये मैं सिर्फ आपको ऐसे नहीं बता रही हूँ कि हमारे व्यूज़ बढ़े या कुछ भी ऐसा नहीं है, ये वाकई में हेल्पफुल है, आप इसे करके देख सकते हैं। और आप इसे जो है टॉयलेट सीट पे भी आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। बस वो जो पानी के छींटे जहाँ जहाँ है ना, मैं थोड़ा सा वहाँ लगा देती हूँ। और आप इसे चारों तरफ बेसिन के ऊपर और बेसिन के नीचे जो है जहाँ पाइप रहती है वहाँ चारों तरफ आप इसे लगा के सिर्फ आप दस मिनट तक छोड़ें, या फिर आप आठ से दस मिनट के बीच में छोड़ दें इसे। बस इसे लगाने इसमें कोई मेहनत नहीं है। ये बेसिन तो थोड़ा कम गंदा है, जो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम गंदा बेसिन है ना, उस पर भी ये उतना ही असरदार है जितना कि इस पर असरदार है। टॉयलेट सीट भी है, यदि आपका बहुत ज़्यादा गंदा है तो आप उस पर ये अप्लाई करके उसे पंद्रह मिनट, पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ दें। और जिस तरह से मैं अभी बेसिन को दस मिनट के बाद घस रही हूँ, आप उसे वैसे साफ़ कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा चैनल पसंद आएगा, इसलिए आप लाल वाले सब्सक्राइब बटन को दाब दें। उसके बाद आपको एक काला घंटी दिखेगा, आप उसे प्रेस कर दें। और उसके बाद जब उसे प्रेस करेंगे तो ये ऑल इस तरह से दिखेगा, आप उसे प्रेस कर दें। तो ये देखिए थोड़ा सा पानी इसमें मैं मिला देती हूँ और उसके बाद इसे मैं चारों तरफ से लिक्विड जो लगाई हूँ ना उसे निकाल रही हूँ। तो इस इसे करने में आपको दो से तीन मिनट लगेंगे। और उसके बाद मैंने एक बकेट पानी इसके ऊपर से डाल दिया और ये देखिए बेसिन कैसा चमचमा गया, बिल्कुल नए के जैसा। आप यकीन मानिए ये कितना भी गंदा हो, आप इस प्रोसेस से इसे साफ़ कर सकते हैं। अब चलिए मैं लिक्विड क्या बनाई हूँ वो आपको पहले बता दूँ। तो इसके लिए मैंने क्या किया, गर्म पानी किया है। गर्म पानी को एक कटोरे में मैं ली हूँ। आप भी ये इस तरह से कटोरे में पानी ले लें, थोड़ा ज़्यादा गर्म। और उसके बाद जो अपन का हार्पिक होता है, जो घर पे आते हैं, तो आप सोचते होंगे ये तो ले, ये तो कुछ बताया ही नहीं, ये तो बस वही घिसा पिटा प्रोसेस बता दिया। पर नहीं, आप यदि सिर्फ हार्पिक से साफ़ करेंगे तो आपका ऐसा बेसिन कभी भी नहीं चमकेगा। लेकिन यदि आप इस प्रोसेस से कर रहे हैं तो गंदे से गंदे बेसिन भी चमक जाएंगे, आप यकीन मानिए। ये देखिए मैंने इसमें जितना पानी लिया है ना, उससे थोड़ा बहुत कम हार्पिक डाली हूँ, कोई परफेक्ट मेज़रमेंट नहीं है। और उसके बाद जो अपन का टॉयलेट क्लीनर एसिड आता है ना, आप वो ले। ये मैं पाँच लीटर ख़रीद के रखी हूँ क्योंकि मेरे घर का पानी बहुत ज़्यादा हार्ड है, तो मैं हमेशा यूज़ करती हूँ। अब इसे जो है मैंने जितना पानी मिलाया है उससे थोड़ा सा कम इस एसिड को इसमें डाल रही हूँ। आप थोड़ा ध्यान रखें, ग्लव्स पहन लें, मास्क लगा लें, उसके बाद ये काम करें। अगली वीडियो में फिर कुछ नए टिप्स के साथ मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।